तो Cupid chocolate season two episode two की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। वो लड़की जियांग को लेकर छत से नीचे कूद जाती है और जियांग की फटके चार हो चुकी है। यार अभी तक तो मैं पूरा ज़िंदगी भी नहीं जिया हूँ, अभी तक मेरी वर्जिनिटी भी नहीं टूटी है और हम यहीं मर जाऊँगा क्या? लेकिन तभी देखता है कि आसपास कुछ अजीब से क्रिएचर उड़ रहे हैं, उसको कुछ समझ नहीं आ रहा कि आखिर ये सब है क्या। तभी एक बहुत बड़ा प्लेन आता है और उस प्लेन पर उड़ने लगता है और उसके ऊपर वो लड़की भी थी। इस लड़के का नाम गाइस सैंडी है, तो मैं इसे अब से सैंडी ही बुलाऊंगा। और जियांग अपने आसपास देखता है तो देखता है कि हवा में एक ब्लू व्हेल उड़ रहा है, हवा में कुछ बिल्लियाँ बैठ के सो रही है और भी हवा में बहुत सारी चीज़ें उड़ रही है। मतलब पूरा एक फैंटेसी सा वर्ल्ड क्रिएट हो चुका था जैसे कि परियों की कहानी में रहता है। और जियांग को समझ नहीं आ रहा कि अरे भाई ये है क्या, ये सब हो क्या रहा है, आखिर कैसे हो रहा, कौन कर रहा है। तभी पीछे से परी आती है और बताती है अरे यार तुझे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये जितना भी तू आसपास देख रहा है ये सब सैंडी की इमेजिनेशन है, ये सब उसने अपना इमेजिनेशन से बनाया है और तो उसकी इमेजिनेशन में बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। मतलब डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम मरेगा नहीं, ये तुझे मरने नहीं देगी। और इसके बाद जियांग सैंडी से पूछता है कि तुमने मुझे पिछले बार बताया नहीं था कि आखिर मैं तुम्हारा हूँ क्या, मैं तुम्हारा लगता हूँ। तो सैंडी बोलते हैं अरे यार तुम ये क्या पूछ रहे हो, क्या तुम भूल चुके हो, तुम बचपन के मेरे सबसे करीबी सबसे खास हो, तुम वो इंसान हो जो कि हमेशा मेरा साथ दिया था, जो कि हमेशा मेरे साथ था, तुम वो थे जिसको रियलाइज़ हुआ कि हाँ मेरे में टैलेंट है और तुमने मुझे हमेशा सपोर्ट किया और तुमने ही मुझे इंकरेज किया था इतना बड़ा स्टार बनने में, और मैं आज जो कुछ भी हूँ सब तुम्हारे कारण हूँ। और ये सुन के जियांग बोलते हैं कि नहीं नहीं तुम्हें कोई गलत फैमिली हो रही है, क्योंकि गाइस जियांग को भी और हमें भी पता है कि जितना भी सब है वो सब चॉकलेट का मैजिक है। असल में जियांग उस लड़की का कुछ भी नहीं है, इस सब उसका इमेजिनेशन है जो कि चॉकलेट खाने के बाद उसके अंदर बनी है। तभी वो लड़की आके मतलब सैंडी आके चिपक जाती है जियांग से, एकदम चिपक जाती है और गले लगा लेती है उसे, और जियांग से बोलती है मैं जो कुछ हूँ सब तुम्हारे लिए ही हूँ। और जियांग का हाथ पकड़ के वो हवे में उसके साथ डांस करने लगती है। जियांग की फटके चार हो रही है, अरे बाप रे मेरे पकोड़े लग जाएंगे अगर ऐसी ही मेरे साथ डांस करती रहेगी तो। और एक पेड़ के पास पहुंचती है उसे लेकर, और पेड़ से गलती से वो लोग टकरा जाते हैं, जिस कारण जियांग नीचे गिर जाता है और ढाम करके जमीन से टकराता है। तभी वहां पे प्यार की देवी यानी अपनी क्यूपिड गर्ल आती है और कहती है देख बेटा जियांग, ये जो हो रहा है ना तुझे रोकना पड़ेगा, वरना इसी चलता रहा तो वो खुद फैंटेसी वर्ल्ड में चल जाएगी जो उसने इमेजिन किया है, मतलब दूसरे डायमेंशन में चली जाएगी और वो तुझे भी लेके चली जाएगी। तो जियांग बोलता है क्या सच में दूसरे डायमेंशन में लेके चल जाएगी? और तभी वहां पे जो पेड़ के पास वो लोग आए थे, वो पेड़ पे एक अजीब सा दरवाजा बना था जो कि देखने में ऐसा लग रहा था कि वो फैंटेसी वर्ल्ड का है, मतलब उसके अंदर से जाएंगे तो दूसरे डायमेंशन में पहुंचेंगे। तो परी से पूछता है क्या जो पेड़ पे दरवाजा दिख रहा है क्या ये दूसरे डायमेंशन में जाने का दरवाजा है? तो परी बोलती है कि हाँ हो सकता है, क्योंकि सैंडी ये जो कुछ भी कर पा रही है वो सब चॉकलेट के मैजिक के कारण कर पा रही है। और चॉकलेट का मैजिक हम परियों का रहता है, हम प्यार की देवियों का रहता है, और हम पूरे मल्टीवर्स में हर काम संभालते हैं, वहाँ के लोगों में प्यार बांटते हैं, उनके बीच में प्यार करवाते हैं। तो मतलब ये हैरान होने की बात नहीं है कि वो जो चॉकलेट खाने के बाद वो ये मैजिक कर सकती है, वो एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जा सकती है, ये बिल्कुल भी पॉसिबल है और वो जा भी सकती है और तुम्हें भी लेके जा सकती है। और तभी पीछे सैंडी आती है, जियांग का हाथ पकड़ लेती है और कहती है कि चलो मैं तुम्हें अपने फैंसी वर्ल्ड में ले जाती हूँ। लेकिन जियांग को जाना नहीं है, उसे अपनी दुनिया छोड़ के नहीं जाना।
और वो सोचता है कि अगर मैं इसके आर पर गया तो शायद मेरे पकौड़े लग जाएँगे, शायद मैं ज़िंदा भी ना बचूँगा। और वो सोचता है कि वो सैंडी को मना कर दे, लेकिन फिर डर जाता है कि नहीं भाई, मैं इसको मना नहीं कर सकता, क्योंकि वरना अपनी इमेजिनेशन से कुछ भी कर सकती है। ये चलता फिरता बॉम्ब है जो कि कभी भी फट सकती है तो मुझे सोच समझ के अपना चाल चलना पड़ेगा। और जियांग को थोड़ा सा टाइम चाहिए था सोचने के लिए, इसलिए वो सैंडी से कहता है कि चलो सबसे पहले हम जाके आइसक्रीम खाते हैं तो मेरे साथ आओगी क्या? तो सैंडी मना कर देते कि नहीं, हम अपने फैंसी वर्ल्ड में जाएँगे। तो जियांग रोने लगता है, कहता है कि चलो यार प्लीज़ चलो। तो वो जाती है और दोनों आइसक्रीम खा रहे रहते हैं, जहाँ वो जियान पे हंस रही थी कि मुझे नहीं पता था कि तुम बच्चे जैसे हो मतलब आइसक्रीम खाने को नहीं मिला तो तुम रोने लगे थे। अब भाई जियांग जानबूझ के नाटक कर रहा था क्योंकि उसको मतलब आइसक्रीम खाने का शौक नहीं है, उसको बस टाइम चाहिए था, उसको फैंसी वर्ल्ड में दूसरे डायमेंशन में नहीं जाना था इसके लिए। और वो दोनों आइसक्रीम खा ही रहे रहते हैं, तभी सैंडी को आसमान के अंदर बादलों से बना मशरूम दिखाई देता है और जियांग से कहती है, देखो मशरूम। लेकिन जियांग देखता है और कहता है, अरे यार ये मशरूम नहीं, ये जेली फ़िश है जो कि हमें एक्वेरियम में मिल जाएगा, तुम्हें जब देखना है जब जाके देख सकती हो। तो ये सुनने के बाद पता नहीं सैंडी को क्या हो जाता है, वो कहती है कि एक्वेरियम चलो वहाँ पर, और अपने इमेजिनेशन से एक एक्वेरियम में पहुँच जाती है। एक्वेरियम का जो एक बहुत बड़ा फ़िश पॉन्ड था उसके अंदर, और जियांग पूरा मतलब उसकी फटके चार हो चुकी है। अरे बाप रे, मैं एक्वेरियम के अंदर हूँ, पूरा पानी आसपास लोग है, पूरा मछली है, मैं तो सांस भी ना ले पाऊँगा। और तभी पीछे सैंडी आती है और कहती है रिलैक्स हो जाओ यार, रिलैक्स हो जाओ, तुम सांस ले पाओगे, तुम्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। जियांग देखता है कि हाँ मैं सच में सांस ले पा रहा हूँ। और फिर जियांग सैंडी की तरफ़ देखता है तो देखता है कि सैंडी मछलियों के साथ खेल रही है और बहुत ज्यादा वो खुश है और सोचता है कि सैंडी की ये दुनिया कितनी खूबसूरत है, उसकी इमेजिनेशन वाली दुनिया, कोई भी इसे नहीं देख सकता, कोई भी हमें नहीं देख सकता, ये आराम से जहाँ मर्जी वहाँ जा सकती है, जो मर्जी वो कर सकती है, और कितनी सुंदर दुनिया इसने बनाई है। और फिर सैंडी जियांग को लेकर डॉल्फिन वाले एरिया में जाती है जहाँ डॉल्फिन का खेला चल रहा रहता है। तो सैंडी जियांग से कहती है कि जब हम अपने फैंसी वर्ल्ड में जाएंगे तब हम डॉल्फिन को भी साथ में लेके जाएंगे। तो जियांग उसे मना कर देता है कि नहीं, हम उसे नहीं ले जा सकते, क्योंकि तुम ध्यान से देखो जो डॉल्फिन है वो उनका ख्याल रखने वाले लोग हैं और वो डॉल्फिन उनको अपनी माँ बाप की जैसे समझती है। तो हम अगर उसे दूर ले गए डॉल्फिन को तो डॉल्फिन दुखी हो जाएगी और रोने लगेगी, क्योंकि हम उसके माँ बाप से उसे दूर लेके जाएंगे, इसलिए हम ऐसा नहीं कर सकते। तो सैंडी बोलती है अरे नो प्रॉब्लम, मैं उसकी माँ बन जाऊंगी, मैं उसका ख्याल रखूंगी। लेकिन सैंडी मना कर देता कि नहीं देखो तुम बहुत सेल्फिश बन रही हो, तुम ऐसा नहीं कर सकते, ये बहुत गलत बात होगा। ये सुन के सैंडी जियांग से कहती है कि तुम भी पक्का डॉल्फिन जैसे ही शायद फील कर रहे हो, जो तुम अपनी दुनिया छोड़ के मेरी दुनिया में नहीं आना चाहते। कोई बात नहीं, अगर तुम नहीं आना चाहते मैं भी जोर जबरदस्ती नहीं करूंगी। और रो के मतलब वहां से जाने लगती है। तभी उसकी जो इमेजिनेशन की दुनिया थी वो बिखरने लगती है, उसका कलर चेंज होने लगता है, पूरा डार्क होने लगता है, मतलब सैंडी की पूरी इमेजिनेशन वाली दुनिया उजड़ने लगती है। तो जियांग मतलब सैंडी से कहता है कि रुको कहीं मत जाओ, मैं तुम्हारे फैंसी वर्ल्ड में तुम्हारे साथ आऊंगा, लेकिन आज नहीं कल। तो ये सुन के सैंडी भी काफी खुश होती है। उसके बाद जियांग अपनी दुनिया में पहुंच जाता है, अपनी नॉर्मल दुनिया में, जहाँ मतलब ऐसी चल रहा है, तब परी उसके पास आती है और कहती है, अरे यार तुमने ऐसा क्यों बोला कि कल तुम उसके साथ जाओगे? अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि एक रात तुम अगर आराम करोगे तो उसके बाद वो सब भूल जाएगी, तो नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। और तुम ऐसा तो नहीं सोच रहे हो कि उसे झूठ बोल दोगे, उसके पास नहीं जाओगे और उसे अकेले उसके फैंसी वर्ल्ड में भेज दोगे। तो सुनो, अगर ऐसा किया तो ऐसा और भी गड़बड़ होगा, क्योंकि जो तुम उसका अभी देख रहे थे वो रियल सैंडी नहीं थी, उसकी आत्मा थी, उसकी स्पिरिट थी। और जो रियल सैंडी है वो हॉस्पिटल में अभी कोमा के अंदर है, क्योंकि हमने episode 1 के स्टार्टिंग में भी देखा है। और जो भी अभी कुछ हो रहा था सिर्फ उसका इमेजिनेशन था, उसका आत्मा था, उसका स्पिरिट था। रियल सैंडी का बॉडी अभी हॉस्पिटल में है। और परी जियांग को समझा रही है, देखो अगर जो उसका स्पिरिट है वो ये दुनिया छोड़ के दूसरे डायमेंशन में चल गई, दूसरी दुनिया में चल गई, तो उसका जो रियल बॉडी है इस दुनिया में वो मर जाएगी और इस पृथ्वी से हमेशा के लिए उसका नामो निशान मिट जाएगा। और फिर परी जियांग से ये भी कहती है, क्या तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि सैंडी मर जाए, उसका डेथ तुम्हारे लिए कोई भी इंपॉर्टेंट नहीं है क्या? तो जियांग कहता है कि देखो जो उसने दुनिया बनाई थी एक बहुत खूबसूरत दुनिया थी जहाँ कोई बुराई नहीं है, मतलब सब कुछ अच्छा, सब कुछ सुंदर, सब कुछ बढ़िया था। लेकिन जो रियल दुनिया है जहाँ हम रहते हैं वो बुराइयों से भरा हुआ है, जहाँ सुंदर चीज़ें भी है प्लस बुरी चीज़ें भी हैं, लेकिन उसकी दुनिया में कुछ भी बुरी चीज़ें नहीं थी। और तुम ही ऐसा सोचो कि जो इसकी रियल दुनिया है उसे छोड़ के दूसरी दुनिया में क्यों जाना चाहती है, क्योंकि उसने दिल के अंदर अपनी कुछ बात छुपाई है, कुछ बात उसको बुरा लगा है जो उसके दिल के अंदर उसको खाए जा रही है, जो उसने अभी तक हमें नहीं बताया है। और जब तक हम उसका वो दिल की बात पूरा नहीं करेंगे हम उसे रोक ही नहीं पाएंगे दूसरी दुनिया में जाने में, क्योंकि इस दुनिया में कुछ तो है जो उसे परेशान कर रहा है, जो छोड़ के वो दूसरी दुनिया में जाना चाहती है, जो भी हमें पता करना पड़ेगा। इसलिए मैंने एक दिन का समय मांगा है, मैं रात भर उसके बारे में सोचूंगा और कुछ उसका उपाय निकाल के लाऊंगा। इसके बाद जियांग अपने घर पे आ जाता है और नहा रहा रहता है और सोच रहा है कि आखिर मैं क्या करूँ, कैसे रोकूं। और उसके बाद वो नहा के बाहर निकलता है, तब देखता है कि उसके कमरे में उसके बेड के ऊपर सैंडी लेटी हुई है। तो उससे पूछता है, अरे यार तुम क्या कर रही हो, हम तो कल आने वाले थे ना, हम तो कल मिलने वाले थे, तुम अभी क्यों आ गई? तो सैंडी कहती है, अरे यार मुझे इंतजार नहीं हो रहा था और मैं तुम्हें यहाँ कुछ गिफ्ट देने आई हूँ। तुम्हें पता है कि मैं गाने वगैरह बनाती हूँ और तुम्हें पता है कि कोई एजेंट ना होने के बाद भी मैं हमेशा गाना क्यों बनाती थी, क्योंकि तुमने हमेशा मुझे इंकरेज किया था, जिस कारण इसके लिए मैं तुम्हारे लिए एक सीडी लाई हूँ जिसमें मैंने खुद गाना लिखा है, खुद उसे कंपोज किया है, मतलब तुम्हारे लिए गाना बनाया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जियांग बोलता है कि नहीं मैं ये नहीं ले सकता क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं वो हूँ ही नहीं जिसने तुम्हें इंकरेज किया। क्योंकि गाइस हमें पता है कि जियांग ने कुछ नहीं किया है, सब अभी चॉकलेट का मैजिक चल रहा है, उसके दिमाग में सब झूठी झूठी बातें फैली हुई हैं। लेकिन सैंडी कहती है कि नहीं मैं ये गिफ्ट वापस नहीं लेने वाली हूँ और मैं कल तुम्हारे पास फिर आऊँगी और तुम्हें अपने फैंसी वर्ल्ड में ले जाऊंगी। और फिर ये बोलने के बाद वो चली जाती है और जियांग यहाँ पे दुखी है कि अरे यार इस बेचारी को मैं रोक ही नहीं पाऊंगा, शायद ये फिर ना बचेगी। तभी पीछे से परी आती है और कहती है कि लगता नहीं है कि सैंडी कल तक रुक पाएगी, वो आज ही शायद अपने फैंसी वर्ल्ड में चल जाएगी और मैं उसको मरते हुए बिल्कुल भी नहीं देख सकती। तो जियांग परी से पूछते क्या सच में तुम उसे मरते हुए नहीं देख सकती, क्या तुम सच में उसे बचाना चाहती हो? तो परी बोलती है कि हाँ हाँ मैं उसे बचाना ही चाहती हूँ, कोई भी हालत हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं उसको जरूर बचाना चाहती हूँ। तो जियांग कहते हैं कि हाँ मेरे पास एक रास्ता है जिससे मैं उसे बचा सकता हूँ, लेकिन उससे ऐसा हो सकता है कि तुम्हारे रूल्स वगैरह है, तुम देवियों के, तुम परियों के जो रूल्स है उसे शायद मैं ब्रेक कर दूँ, मतलब शायद वो उसके बाहर होगा, और इससे हो सकता है तुम्हें काफ़ी तकलीफ भी पहुँचे, इसलिए मैं तुमसे पूछना चाहता था। तो परी बोलते कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जब तक मैं सैंडी की ज़िंदगी बचा लूँ, जब तक मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तुम्हें जो करना है वो तुम करो। तो जियांग बोलता अच्छा ठीक है। और इसके बाद सीन शिफ्ट होता है सैंडी की तरफ, जो कि अपने मतलब उस पेड़ के पास है जिससे एक दुनिया से दूसरे दुनिया में वो जा सकती है। तभी वहाँ पे जियांग आता है और सैंडी जियांग को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है और जाके जियांग को गले लगा लेती है और उससे पूछती है क्या तुम मेरे साथ मेरे फैंटेसी वर्ल्ड में आने के लिए तैयार हो, उसके लिए तुम यहाँ आए हो। तो जियांग बोलता है कि नहीं, मैं तुम्हें लेने आया हूँ, मैं तुम्हें मना करने आया हूँ कि तुम अपने फैंसी वर्ल्ड में मत जाओ, मैं तुम्हें अपने साथ वापस लेने आया हूँ। और जियांग सैंडी से मना करता है कि प्लीज़ तुम उस फैंसी वर्ल्ड में मत जाओ, आखिर तुम्हें प्रॉब्लम क्या है इस वर्ल्ड से, तुम ये दुनिया छोड़ के दूसरे दुनिया में क्यों जाना चाहती हो, आखिर ऐसी कौन सी चीज़ है जो तुम्हें रोक ली है, तुम मुझे बता सकती हो। तो उसके बाद वो बताने लगती है कि जब वो मतलब कोमा में, जब उसका एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद भी जिस कंपनियों के अंडर उसने साइन किया था, कॉन्ट्रैक्ट किया था, वो लोग चाहते थे कि मैं जल्दी से जल्दी ठीक हूँ ताकि मैं उनके लिए गाना गा सकूँ, उनका मतलब सेवा कर सकूँ, अपना काम पूरा कर सकूँ, मुझे मतलब थोड़ा सा आराम तक कभी मौका नहीं मिला है। और इसके बाद जियांग भी बताता है कि हाँ ये तो होगा, आज तुम इस दुनिया में रहो या दूसरी दुनिया में जाओ, हर जगह तुम्हें ये करने को मिलेगा ही, मतलब तुम ऐसा कर ही नहीं सकती कि जिस दुनिया में तुम जाओ वहाँ भी सब तुम्हें खूबसूरत चीज़ें, सब अच्छी चीज़ें मिले, जहाँ कोई भी बुराई नहीं रहे, ऐसा हो ही नहीं सकता। सच्चाई और अच्छाई मतलब एक सिक्के के दो पहलू जैसे हैं, ये दोनों एक ही साथ रहेंगे, जहाँ जाओगे तुम्हें ये दोनों को दोनों मिलेंगे, तुम इसे ठुकरा ही नहीं सकती, भले तुम कोई सी भी दुनिया में जाओ तुम्हें ये दोनों को दोनों मिलेगा, इसलिए तुम्हें दूसरी दुनिया में नहीं जाना चाहिए, इसी में रहना चाहिए। तो ये सुन के सैंडी को बहुत बुरा लगता है और वो रोने लगती है और जियांग से कहती है कि नहीं, तुम मेरे जियांग हो ही नहीं सकते, मेरा जियांग मुझसे सब बातें कभी नहीं कह सकता, क्योंकि उसने जो मुझे बातें बताई थी वो तुम्हारे बातों से एकदम अलग है, तुम पक्का कोई बहरूपी हो, तुम वो हो ही नहीं सकते। और वो रोते रोते जो उसका दरवाजा था एक डायमेंशन से दूसरे डायमेंशन में जाने का, उसके अंदर वो जाने लगती है और ऑलमोस्ट उसके अंदर एंटर कर चुकी है और जियांग भी अपना हाथ उसको रोकने के लिए उसके अंदर डालता है और यहीं पे ये एपिसोड खत्म। तो मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।